Hello बच्चों, आप लोगों को फिर से स्वागत है आप लोगों का प्यारा channel Lucifer universe of physics. मैं कौशिक शाह आज आप लोगों को पढ़ाऊंगा motion in two dimension part two. तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने discuss किया था vector का न्यूमेरिकल, तो आज भी हम लोग vector का कुछ न्यूमेरिकल देखेंगे। तो शुरू करने से पहले मैं फिर से एक बार बोल देता हूँ, जो लोग मेरा चैनल पे न्यू हो, मतलब न्यू व्यूअर्स हो, मेरा वीडियोस फर्स्ट टाइम देख रहे हो, वो लोग मेरा वीडियोस को subscribe कर लो या मेरा चैनल को subscribe कर लो और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना कि ताकि मेरा वीडियोस आप लोगों तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो आज ज़्यादा बात नहीं करते, डायरेक्ट चलते हैं हम लोगों का लेक्चर मतलब न्यूमेरिकल पे। अगर आप लोगों को कोई डाउट वगैरह होती है या दिक्कत होती है या समझने में तकलीफ होती है, आप लोगों का कोई प्रॉब्लम भी रहता है तो मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हो या कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, फेसबुक में बोल सकते हो या आ, मुझे इंस्टा में भी बोल सकते हो, कहीं पर भी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो तुम लोग, ठीक है। तो शुरू करते हैं हम लोग का आज का lecture vector numerical based on vector. तो आज का पहला question, if A plus B equal to C and A vector plus B vector C vector, then the angle included between A and B is, then the angle included between A and B is option A ninety degree, option B one hundred eighty degree, option C one hundred twenty degree and option D zero degree. यह आया हम लोगों का West Bengal J E E two thousand ten, West Bengal J E E two thousand ten. Question में क्या बोला है, if A plus B equal to C and A vector plus B vector equal to C vector then angle included between A and B, मतलब A and B का बीच का एंगल क्या है। ठीक है, तो चलो देखते हैं ए एंड बी का बीच का एंगल क्या होता है। हम लोगों को एक तो फॉर्मूला पता है, वो क्या था, जब P vector and Q vector का बीच का एंगल थीटा होता है और उसका रिजल्टेंट R होता है, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, R square equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta. तो फिलहाल हम लोग यहां से शुरू करते हैं, C vector equal to A vector plus B vector. तो हम लोग क्या लिख सकते हैं कि C square equal to A square plus B square plus two A B cos theta. ये तो यहां से लिख लिया हम लोगों ने, क्योंकि जो हम लोगों ने फॉर्मूला था P plus Q equal to R, एक ट्रायंगल का ये होता था P, ये होता था Q और ये होता था R, या फिर एक रेक्टेंगल का ये होता था P Q, ये होता था R। अगर हम लोगों ने इसको ऐसे कंप्लीट कर लिया तो मतलब R वाला था रिजल्टेंट, यहाँ पर C है रिजल्टेंट। अभी C का वैल्यू यहाँ से पुट कर दो, C का वैल्यू क्या है, A plus B, A plus B whole square, जो कुछ है एज it is लिख लो, A square plus B square two A B cos theta. इसको सिंप्लीफाई करने से A square plus B square plus two A B equal to A square plus B square two A B cos theta. अभी दोनों साइड में से A square A square B square B square cancel हो जाएगा, तो रह जाएगा two A B cos theta equal to two A B, मतलब cos theta equal to two A B by two A B, two A B two A B cancel, आ गया वन। ये हो गया हम लोग का cos theta. तो cos theta equal to one कितना होता है cos का, zero degree. This means that theta equal to zero degree. ये है हम लोग का आंसर और ये है ऑप्शन डी, मतलब option D is the correct option. तो मैं बोल देता हूँ फिर से, यहाँ पर क्या बोला है, A plus B equal to C and A vector plus B vector equal to C vector. तो हम लोग को पता है कि P plus P vector plus Q vector equal to R vector होने से हम लोग लिख सकते हैं कि R square equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta. तो वहां से हम लोगों ने लिख लिया A square plus B square plus two A B cos theta and then C के जगह पर हम लोगों ने यहाँ से A plus B value put कर दिया, फिर इसको स्क्वायर फॉर्मूला डाल के सिंप्लीफाई किया तो यहाँ पर आ गया हम लोगों का theta equal to zero degree. बहुत आसान सा सवाल है, ठीक है। चलो चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। Question number two, the value of lambda for which two vectors this and this are perpendicular to each other is. The value of lambda for which two vectors a equal to five i plus lambda j plus k cap and b equal to I minus two j plus k, b equal to I minus two j plus k are perpendicular each other. ठीक है, इस ये आया हम लोग का West Bengal J E E two thousand ten.
Option A two, option B minus two, option C three, option D minus three. The value of lambda for which A equal to five i cap plus lambda j cap plus k cap and B equal to I minus two j plus k cap are perpendicular to each other is। यहाँ पर हमको क्या करना है, लैम्डा का वैल्यू निकालना है। तो यहाँ पर आप तुम लोग एक बात लिख लो कि क्या लिखना है, टू वेक्टर्स, नोट देखें लिख लो, two vectors A and B are perpendicular if A dot B equal to zero। जब परपेंडिकुलर होगा तो क्या आएगा, A dot B equal to zero, मतलब डॉट प्रोडक्ट करने से क्या आएगा, जीरो आएगा। कैसे जीरो आएगा देखते हैं। A dot B equal to हम लोग क्या लिखते हैं, ए बी कॉस थीटा। तो टू वेक्टर्स तो परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर मतलब थीटा का वैल्यू नाइन्टी है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा A B cos ninety, cos ninety तो जीरो होता है, तो ए बी इंटू जीरो मतलब जीरो। तो दो vector कब परपेंडिकुलर होगा, जब उसका डॉट प्रोडक्ट जीरो आएगा। तो यहाँ से हम लोग लैम्डा का वैल्यू लिख सकते हैं। तो फिलहाल हम लोग ए डॉट बी करते हैं, five i cap plus lambda j cap plus k cap dot i cap minus two j cap plus k cap. हम लोगों को तो पता है सिर्फ आई आई मल्टीप्लाई होता है, जे जे मल्टीप्लाई होता है, के के मल्टीप्लाई होता है, बाकी मल्टीप्लाई करने से क्या हो जाता है, जीरो आ जाता है। जैसे I dot J मतलब जीरो, I dot के मतलब जीरो, जे डॉट I मतलब जीरो, जे डॉट के मतलब जीरो। तो क्या आएगा यहाँ पर, आई आई मल्टीप्लाई करने से five plus minus minus lambda two, two lambda और के का वन, तो डॉट प्रोडक्ट इक्वल टू क्या लिखना है हम लोगों को, जीरो। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, फाइव और one six minus two lambda equal to zero, then two lambda equal to six, then lambda equal to six by two, three. ये हो गया हम लोगों का आंसर। ये ऑप्शन है ऑप्शन सी वाला। ठीक है, जब दो vector, कोई भी दो vector परपेंडिकुलर बोलता है तो हम लोग हम लोगों को तब क्या करना है, उन लोगों का डॉट प्रोडक्ट करके इक्वल टू जीरो करना है, वही है बात। ठीक है, मिटा देता हूं, आप लोग वीडियो पॉज करके कॉपी कर लेना। तो चलो अभी चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। Question number three, for any two vectors A and B, A and B, if A dot B equal to A cross B, if A dot B equal to A cross B, the magnitude of C equal to the magnitude of C equal to A plus B is equal to क्या होगा? Option A root over A square plus B square, option B A plus B, option C root over A square plus B square plus A B by root two, option D A square plus B square plus root two A B, इसके ऊपर भी एक रूट है। ठीक है, ये रूट का सिंबल है। ये आया है हम लोगों का Haryana P M T two thousand ten, Haryana P M T two thousand ten. बिल्कुल आसान सा सवाल है। For any two vectors A and B, कोई भी दो vector पकड़ लो ए एंड बी, क्या कंडीशन दिया है, A dot B equal to A cross B, the magnitude of C equal to A plus B. तो यहाँ पर क्या दिया है हम लोगों को, सी का वैल्यू निकालना है जो है ए प्लस बी, मतलब equal to A square plus B square plus two A B cos theta. ठीक है, थीटा का वैल्यू कहाँ से आएगा? यहां से आएगा, क्योंकि A dot B equal to A cross B दिया हुआ है। ए डॉट बी मतलब हम लोग को पता है A B cos theta, A cross B मतलब A B sin theta, A B A B cancel, then sin theta by cos theta equal to one, मतलब tan theta equal to one. तो tan theta one कब होता है? जब tan फोर्टी फाइव होता है, मतलब theta equal to forty five degree. अभी यहाँ पर आके बिठा दो, A square plus B square plus two A B cos forty five degree, A square B square two A B cos forty five means one by two, A square plus B square plus two, two मतलब root two into root two, तो इसको इसको काटने से क्या आ जाएगा? रूट टू, तो आ जाएगा रूट टू ए बी। ठीक है, ये हो गया हम लोगों का C square C square C square. ठीक है, तो सी इक्वल टू हम लोग क्या लिख सकते हैं? Root over A square B square root two A B. That means option D is the correct option. तो हम लोगों ने कैसे सॉल्व किया इसको? यहाँ पर जो दिया हुआ है C equal to A plus B, मतलब जो हम लोग का फॉर्मूला था R equal to P plus Q, formula पे डाल दिया R square equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta. यहाँ पर आर के जगह पर है सी, तो हम लोगों ने लिख लिया सी स्क्वायर इक्वल टू, हम लोगों ने लिखा C square equal to P A square plus B square plus two A B cos theta. ठीक है, फिर यहाँ पर डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट से थीटा का वैल्यू निकाल के यहाँ पर बिठा दिया, जो आंसर आता है वही आंसर। ठीक है, मिटा देते हैं।
अभी आते हैं question number four, find the torque of force, find the torque of force F equal to minus three i plus two j plus k acting at the point acting at the point r equal to eight i cap plus two j cap plus three k cap. ये आया है A M U two thousand ten, A M U two thousand ten. Option A क्या दिया हुआ है, r equal to sorry sorry fourteen i cap minus thirty eight j cap, fourteen minus thirty eight j cap plus sixteen k cap. Option B four four six four i cap plus four j cap plus four sorry six k cap. Option C minus fourteen i cap minus fourteen i cap plus thirty eight j cap minus sixteen k cap. Option D four seventeen twenty two minus four minus seventeen minus twenty two k cap minus four i cap minus seventeen j cap plus twenty two k cap. ठीक है, तो फोर्स का, डिस्प्लेसमेंट का और टॉर्क का तो हम लोगों ने लास्ट डे पे किया था, उसके जैसे कर लेते हैं। तो टॉर्क मतलब होता है tau equal to R cross F. Cross product हम लोग कैसे निकालते थे, मैट्रिक्स करके फॉर्मेट लिखते थे आई जे के। फिर आर का क्या था, eight two three eight two three eight two three. Force का है minus three plus two one. तो फिलहाल मैं बोल देता हूँ जो लोग लास्ट वीडियो नहीं देखे हो वो लोग प्लीज लास्ट वीडियो थोड़ा देख लेना। आ, हम लोग कुछ जो टॉर्क होता है उसके बारे में लास्ट वीडियो में बोल दिया था। टॉर्क इक्वल टू टॉर्क और फोर्स का जो रिलेशन है आर फोर्स है। और क्रॉस प्रोडक्ट हम लोग कैसे करते हैं इसको बोलते हैं डिटरमिनेंट। डिटरमिनेंट के अंदर हम लोग जो होता है आई जे के वो पहले लिख लेते हैं, फिर आई कैप के यहाँ पर आर पहले लिखा हूँ इसलिए I R का आई कैप के सामने क्या है एट, यहाँ पर एट, जे कैप के सामने टू इसलिए टू, के कैप के सामने थ्री इसलिए थ्री। फिर एफ का क्या था माइनस थ्री टू, के कैप के सामने वन इसलिए माइनस थ्री टू वन। ठीक है, अभी कैसे सॉल्व करना है इसको, इक्वल टू I cap लिखना है, इसको छोड़ना है पूरा, तो आई कैप इंटू ये ये मल्टीप्लाई टू वन जा टू माइनस ये ए मल्टीप्लाई थ्री टू जा सिक्स माइनस जे कैप, अभी ये मिडल वाला छोड़ना है तो आ जाएगा एट वन जा एट, फॉर्मूला का माइनस थ्री थ्री जा नाइन प्लस में प्लस के के पहले आई कैप इंटू ये दो मल्टीप्लाई माइनस ये दो मल्टीप्लाई, फिर माइनस जे कैप इंटू ये दो मल्टीप्लाई माइनस ये दो multiply plus k cap into ये दो मल्टीप्लाई माइनस ये दो मल्टीप्लाई, तो एट टू जा सिक्सटीन माइनस थ्री टू जा सिक्स प्लस सिक्स, तो आ जाएगा हम लोगों का minus four i cap minus seventeen j cap plus twenty two k cap. ये आ गया हम लोग का आंसर, और ये आंसर है ऑप्शन डी वाला, मतलब option D is the correct answer. जिन लोगों को डिटर्मिनेंट में प्रॉब्लम हो रही है वो मेरा जो लास्ट वाला वीडियो है, मतलब motion in one dimension part two वाला, थोड़ा पार्ट वन वाला अच्छे तरह से देख लो, वहां पर हम मैंने पूरा डिटेल्स में बोल दिया था कि डिटरमिनेंट कैसे करते हैं, तो इसलिए मैं आज डायरेक्ट न्यूमेरिकल में चला आया। तो इसको भी मिटा देता हूँ। Question number five, two vectors twelve newton and eight newton, two vectors Of twelve newton and eight newton act upon a body. The resultant force of the body has a maximum value. The resultant force on the body resultant force on the body has a maximum value of has a maximum value of option A four Newton, option B zero, option C twenty Newton, option D eight Newton. Manipal two thousand eight. Two vectors this and this act upon a body. मान लो ये एक बॉडी है, यहाँ पर दो vector काम करते हैं, ट्वेल्व न्यूटन एक और एक एट न्यूटन, ठीक है। तो resultant force on the body has a maximum value. Resultant वाला क्या होगा, इस डायरेक्शन पे होगा, तो रिजल्टेंट vector का कब मैक्सिमम होगा। जैसे कि हम लोग मान लेते हैं P vector equal to twelve newton, Q vector equal to eight newton. तो हम लोग को रिजल्टेंट के बारे में पता है, R equal to root over P square Q square two P Q cos theta. तो आर का वैल्यू कब मैक्सिमम होगा, जब cos theta maximum होगा। cos theta maximum मतलब वन, क्योंकि cos का वैल्यू मैक्सिमम होता है वन। तो cos theta one होने से क्या आ जाएगा, आ, जैसे हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, हाँ cos theta one होने से मैक्सिमम आ जाएगा, तो cos theta का वैल्यू वन पुट कर दो, तो यहाँ पर आ जाएगा root over P square plus Q square plus two P Q, मतलब root over P plus Q whole square, मतलब P plus Q। तो आर का वैल्यू मैक्सिमम कितना होगा, P plus Q, मतलब twelve plus eight twenty newton, option C. समझ में आएगा? मतलब एक फोर्स इस तरफ, दूसरा फोर्स भी इस तरफ करने से या इस तरफ इस तरफ करने से, दोनों फोर्स सेम डायरेक्शन पे करने से हम लोग का आ जाएगा मैक्सिमम फोर्स आएगा। मान लो फिर इस पेन को मैं इस तरफ से खींच रहा हूँ, अगर तुम भी मेरे साथ इस तरफ से खींचोगे तो फोर्स का मैक्सिमम वैल्यू आएगा। अगर मैं इस तरफ से खींच रहा हूँ, तुम इस तरफ से खींचोगे तो मिनिमम वैल्यू आएगा, क्योंकि एक फोर्स दूसरे फोर्स को न्यूट्रल कर देगा। अगर मैं इस तरफ खींच रहा हूँ, तुम इस तरफ खींच रहे हो तो भी फोर्स थोड़ा कम आएगा, लेकिन दोनों एक तरफ खींचने से फोर्स ज्यादा आएगा और दो फोर्स टोटली ऐड हो जाएगा। तो इसलिए मैक्सिमम वैल्यू कितना आएगा, twelve plus eight twenty newton. ठीक है, चलो अभी नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। यहाँ पर क्या बोला है, A is a vector with magnitude A. A is a vector with magnitude A. Then unit vector A cap, then unit vector small a cap in the direction of vector A is, in the direction of vector A is option A, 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 option B, A dot A, option C, A cross A, option D, A by A. यहाँ पर दो A का सिंबल सेम नहीं लिखा है, तो मैं भी ये थोड़ा ठीक कर देता हूँ। यहाँ पर जो ये A है ये वो ऐसा है, यहाँ पर जो A है वो मैं थोड़ा चेंज करके लिखता हूँ, ऐसा है। ठीक है, अच्छा, J N K C E T, J N K C E T two thousand eight, देखो यहाँ पर जो ए ए है वो भी सेम नहीं है, ये थोड़ा ऐसे खींच देता हूँ। क्या बोला है, A is a vector with magnitude A, A का मैग्नीट्यूड ए है। Then unit vector जिसको हम डिनोट करेंगे ए कैप से, ये हो गया हम लोग का स्मॉल ए कैप। क्या है हम लोग का small a in the direction of vector A is, उसका डायरेक्शन पे क्या होगा, ठीक है। तो क्या बोला है, जो मैग्नीट्यूड है वो हमको निकालना है, सॉरी जो यूनिट vector है वो हम लोगों को निकालना है। तो मैं पहले ही बोल देता हूँ, यूनिट vector मतलब ए कैप इक्वल टू हम लोगों का जो ए रहेगा उसका मॉड। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, मैग्नीट्यूड क्या दिया हुआ है, ऐसा ए और ए, तो ये हो जाएगा हम लोगों का यूनिट vector. अब किसी का भी जब आपको यूनिट vector निकालना है, मतलब मान लो कि पी एक vector दिया हुआ है हम लोगों को, जैसे i cap plus j cap plus k cap, इसका यूनिट vector निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ऊपर में पी vector लिखेंगे, नीचे में मॉड ऑफ पी, जो भी vector होगा ऊपर में लिख देंगे और फिर नीचे में मॉड ऑफ पी। तो हम लोग को क्या आ जाएगा, पी vector का यूनिट vector. तो यहाँ पर तो यूनिट vector दिया हुआ है ए कैप, तो ए vector इक्वल टू ऊपर में होगा उसका vector, मतलब vector तो ए ही दिया हुआ है, और नीचे पे होगा इसका मॉड मतलब मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड तो यहाँ पर ए वैल्यू दिया हुआ है इसलिए मैंने ए लिख दिया, ठीक है। बिल्कुल आसान सा सवाल है, ठीक है, जस्ट छोटा छोटा क्वेश्चन है। सिक्स, अभी आते हैं question number seven. Seven question number क्या है, given two vectors, given two vectors a equal to minus four i plus four j plus two k and b equal to two i minus j minus k. The angle made by the angle made by A plus B With I plus two j minus four k, I plus two j minus four k is option A thirty degree, option B forty-five degree, option C sixty degree, option D ninety degree. A M U two thousand eight, A M U two thousand eight. ठीक है, angle made by A plus B with this. तो हम लोग क्या करते हैं, पहले A plus B निकाल लेते हैं, फिर इसको कोई भी एक vector मान लेते हैं और फिर डॉट प्रोडक्ट करके उसका एंगल भी निकाल लेते हैं, क्योंकि हम लोग को पता है कि A dot B क्या होता है, ए बी कॉस थीटा। तो यहाँ से हम एंगल ला सकते हैं। तो फिलहाल मैं let P vector equal to A plus B and Q vector equal to A पूरा I cap plus two j cap minus four k cap. तो P vector क्या होगा, A plus B मतलब ये दोनों प्लस करने से minus four i cap plus four j cap plus two k cap plus V vector क्या है, two i cap minus j cap minus k cap. अभी प्लस कर लो, ये हो जाएगा two i cap minus two i cap, j cap में क्या आएगा प्लस थ्री जे कैप आ जाएगा और प्लस टू और minus one means plus one k cap. और हम लोगों का क्यू तो ये है, फिर इस फॉर्मूला में डाल देता हूं मैं अभी, we know P dot Q equal to P Q cos theta. So यहां से एंगल आ जाएगा कैसे, cos theta equal to P Q P dot Q. Mod तो कैसे निकलते हैं हम लोगों को पता ही है, लास्ट लेक्चर में दिखाया था। तो मॉड पी क्या होगा, मॉड पी हो जाएगा root over minus two square three square one square, एक ब्रैकेट में डाल देता हूं, दूसरा ब्रैकेट में क्यू मतलब root over one square plus two square plus four square. अभी ऊपर में p dot q, p dot q means p क्या था, minus two i cap plus three j cap plus k cap dot q क्या था, i cap plus two j cap minus four k cap. तो नीचे क्या आ जाएगा हम लोगों का, नीचे पे आ जाएगा root over two two जा फोर, थ्री थ्री जा नाइन, वन वन जा वन, फिर root over one plus two two जा फोर प्लस फोर फोर जा सिक्सटीन। ऊपर में सिर्फ आई से आई होगा, जे से जे होगा, के से के होगा। तो आई से आई मतलब माइनस टू, जे से जे मतलब प्लस सिक्स, के से के मतलब माइनस फोर। तो नीचे आ गया हम लोगों का रूट फोर्टीन और नीचे आ गया हम लोगों का ट्वेंटी वन, ऊपर में आ गया हम लोग का जीरो। तो ये आ जाएगा पूरा zero. Cos theta zero means equal to cos zero कब होता है, जब cos ninety होता है। That means theta equal to ninety degree. समझ में आएगा? That means option D is the correct option. क्या बोला है, टू वेक्टर्स दिया हुआ है A and B, the angle made by A plus B with this. तो ए प्लस बी को हम लोगों ने पी vector पकड़ लिया और this vector को क्यू vector पकड़ लिया। फिर हम फॉर्मूला में डाल दिया P dot Q equal to P Q cos theta. यहाँ से cos theta का वैल्यू क्या है, जीरो आया है। फिर cos zero zero cos theta zero equal to means cos ninety degree. इसलिए हम लोगों ने क्या कर लिया, थीटा का वैल्यू नाइन्टी डिग्री बिठा दिया। मतलब हम लोगों को आंसर आ गया theta equal to ninety degree. ठीक है, मिटा देता हूँ। अच्छा, इस वीडियो को देखने से पहले आप लोगों को जरूर इसका पहले वाला वीडियो देखना पड़ेगा, क्योंकि वहां पर मैंने डॉट प्रोडक्ट कैसे करते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट कैसे करते हैं, मॉड कैसे निकालते हैं, वो सब मैंने दिखा दिया था। Question number seven, three forces A equal to I cap plus j cap plus k cap, B equal to Two i minus j plus three k, two i minus j plus three k and C acting on a body, and C acting on a body to keep it in equilibrium, to keep it in equilibrium. Then C is, then C is option A minus three i plus four k, option B minus four i plus three k, option C three i plus four j, option D two i minus three k. यह है हम लोग का E A M C E T two thousand eight. ठीक है, थ्री फोर्सेस, तीन फोर्स है जो सेम बॉडी के ऊपर एक्ट करके उसको इक्विलिब्रियम में रखा है। तो क्या होगा, मान लो ये एक बॉडी है, थ्री फोर्स है, इसको इक्विलिब्रियम में रखा है, मतलब ये दोनों का डायरेक्शन अंदर होने से इसका डायरेक्शन बाहर पे हो, ठीक है, मतलब इसका डायरेक्शन इस तरह होगा, क्योंकि इन दोनों का रिजल्टेंट जो है वो इस डायरेक्शन पे होगा, तो रिजल्टेंट की इक्वल फोर्स ऑपोजिट से देना है, तब ये इक्विलिब्रियम रहेगा। In one word, A vector, B vector, C vector are in equilibrium is if A plus B plus C equal to zero. तीनों फोर्स के सम करने से अगर जीरो आता है आंसर, तब ये तीनों फोर्स जो है वो सेम बॉडी के ऊपर एक्ट करने के बाद भी वो बॉडी इक्विलिब्रियम रहेगा। ठीक है, तो फिलहाल मैं लिख लेता हूँ A vector plus B vector plus C vector equal to zero. ठीक है, ए vector क्या है, I cap plus j cap plus k cap, B vector क्या है two i cap minus j cap plus three k cap plus c vector equal to zero. तो जे जे तो कैंसिल हो जाएगा हम लोगों का, और टू आई और आई थ्री आई और थ्री के और k plus four k plus c vector zero. तो c vector equal to minus three i minus four k, minus common लेने से three i plus four k, ये हो गया हम लोगों का आंसर, और ये आंसर है ऑप्शन ए। ठीक है, so option A is the correct answer. ऐसा वाला न्यूमेरिकल करने से अगर थ्री फोर्स, फोर फोर्स या फाइव फोर्स या एन नंबर ऑफ फोर्स बोलते हैं कि एक बॉडी के ऊपर एक्ट करके वो बॉडी को इक्विलिब्रियम में रखा है, तो हम लोग को जितना भी फोर्स दिया होगा जितना भी फोर्स दिया होगा वो सबको सम करके इक्वल टू जीरो करना है। ठीक है, फिर जिस जो force A B C D E F कोई भी अननोन वैल्यू निकालने को बोला कि एफ एफ फोर्स का वैल्यू कितना है, जी फोर्स का वैल्यू कितना है, तब पूरा सम करके इक्वल टू जीरो करके हमको वो जो रह जाएगा जी ई एफ उसका वैल्यू निकालना है। बहुत सिंपल सा सवाल है। ठीक है, मिटा देता है, वीडियो को पॉज करके कॉपी कर लो। इंपॉर्टेंट सभी इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकली है, बोर्ड के लिए भी और एंट्रेंस के लिए भी। चलो आते हैं question number eight. Given two vectors, given two vectors A equal to minus I cap plus two j cap minus three k cap, comma B equal to four i cap minus two j cap plus six k cap. The angle made by A plus B with x-axis. The angle made by A plus B with x-axis is option A thirty, option B forty five, option C sixty, option D ninety. E A M C E T two thousand seven, E A M C E T two thousand seven. Two given vectors A and B, the angle made by A plus B with x axis. तो हम लोगों को क्या करना होगा, वो तो पहले जैसा न्यूमेरिकल की तरफ है, let P vector equal to A plus B। तो A plus B क्या आ जाएगा, minus I cap plus two j cap minus three k cap plus B vector क्या है, four i cap minus two j cap plus k cap. तो ये आ जाएगा three i cap, two j two j cancel हो जाएगा, थ्री के और सिक्स के रह जाएगा plus three k cap. And x axis की तरफ यूनिट vector, तो q equal to हम लोग क्या पकड़ेंगे, सिर्फ आई आई कैप, क्योंकि मैंने पहले ही बोला था कि x axis, y axis and z axis. X axis की तरफ यूनिट vector है आई कैप, वाई की तरफ है जे कैप, के की तरफ है के कैप। तो एलोंग एक्स एक्सिस मतलब एक्स एक्सिस की तरफ हम लोगों ने vector पकड़ लिया है i cap, unit vector along x axis, ठीक है। तो अभी एंगल निकाल लो कैसे, P dot Q equal to P Q cos theta, cos theta equal to P dot Q। बिठा दो अभी P dot Q। P का वैल्यू क्या है, P का वैल्यू है three i plus three i plus three k, Q का वैल्यू क्या है i cap, mod of P क्या होगा root over three square plus three square, mod of i क्या होगा रूट ओवर वन स्क्वायर। तो आई से I multiply करने से थ्री थ्री आ जाएगा, इसको करने से क्या आएगा थ्री स्क्वायर मीन्स नाइन और थ्री स्क्वायर मीन्स नाइन मतलब एटीन। तो नीचे में आ जाएगा two root three, sorry three root two, three root two, three three cancel, one by root two. तो cos theta one by root two कब होता है, cos theta equal to one by root two equal to cos forty five degree, मतलब theta equal to forty five degree. यह है ऑप्शन बी वाला, that means option B is the correct option. ठीक है, चलो चलते हैं नेक्स्ट वाले में। ये तो पहले जैसे न्यूमेरिकल की तरफ, ये तो question number nine. A particle moves from position A particle moves from position three i plus two j plus six k, three i plus two j plus six k to fourteen thirteen nine, to fourteen thirteen nine. Due to a uniform force of due to a uniform force of four i plus j plus three k, four i plus j plus three k Newton. Find the work done if the displacement is in meter. Find the work done if displacement is in meter. J N K C E T two thousand seven. Option A sixteen joule, option B sixty-four, option C thirty-two, option D forty-eight.
देखो, particle moves from position this to this. तो यहाँ से हम लोग को क्या है, इस पोजीशन से उस पोजीशन पे उसका डिस्प्लेस हुआ है, मतलब ये अपना पोजीशन चेंज किया है। तो due to a uniform force of this work done. तो वर्क डन मतलब क्या है हम लोग का, W equal to F into S. तो F तो हम लोगों के पास दिया हुआ है, हम लोगों को क्या निकालना है, S निकालना है। तो S निकालने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूं कि let R one equal to three I cap plus two j cap plus six k cap, R two equal to fourteen i cap plus thirteen j cap plus nine k cap. So displacement displacement क्या होगा हम लोगों का, R equal to R two minus R one. तो R two means fourteen i cap plus thirteen j cap plus nine k cap minus three i cap plus two j cap plus six k cap. तो fourteen i cap plus thirteen j cap plus nine k cap minus three i cap minus two j cap minus six k cap. Minus करने से कितना आएगा, फोर्टीन माइनस थ्री, आई से आई माइनस कर दो, फोर्टीन माइनस थ्री मतलब eleven i cap plus thirteen minus two मतलब इलेवन जे कैप और नाइन माइनस सिक्स मतलब प्लस थ्री के कैप। और फोर्स दिया हुआ है यहाँ पर four i plus j plus three k cap. We know, हम लोग जानते हैं कि work done W equal to F dot S. तो F क्या है, four i cap plus j cap plus three k cap और S क्या है हम लोगों का, डॉट प्रोडक्ट करेंगे। S मतलब R, R क्या है डिस्प्लेसमेंट, हम लोग यहाँ पर S भी लिख सकते हैं eleven i cap plus eleven j cap plus three k cap. I से आई मल्टीप्लाई करो तो आ जाएगा फोर्टी फोर, जे से जे मल्टीप्लाई करने से इलेवन और नाइन, तो sixty four. S I unit है जूल, तो हम लोग का आ गया ऑप्शन बी वाला। देखो एकदम इजी है, उसका डिस्प्लेसमेंट निकालना है, मतलब R two minus R one करना है। फिर हम लोगों को तो पता ही है वर्क डन मतलब एफ डॉट एस, तो यहाँ पर डॉट प्लॉट कर दे हमने, आ गया आंसर। ठीक है, तो चलो चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। Of the vectors given below, of the vectors given below, the parallel vectors are, the parallel vectors are, कौन सा वाला पैरेलल है? A equal to six i plus eight j, B equal to two one zero i plus two eight zero k, two one zero i plus two eight zero k, C equal to zero point three i plus zero point four j, D equal to three point six i plus six j, three point six i plus six j plus four point eight k. Option A, A and B, option B, A and C, option C, A and D, option D, C and D. यह है हम लोगों का E M C two thousand six, E A M C E T two thousand six.
कौन सा वाला पैरेलल vector है? तो फिलहाल मैं देखता हूँ कि ए जो दिया हुआ है a equal to six i plus eight j, इस पे तो क्या है, ए वाला तो होगा ही नहीं, तो ए और ए दोनों में से हो सकता है। तो मेरे ख्याल से सी वाला होगा। सी वाला देखता हूँ क्या होता है। सी vector में zero point three i plus zero point four j, इसको हम क्या लिख सकते हैं, three by ten i plus four by ten j। ठीक है, ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई करो, टू से मल्टीप्लाई करने से six by twenty i plus eight by twenty j। ठीक है, तो अभी वन बाई ट्वेंटी कॉमन लेने से one by twenty six i plus eight j, तो मतलब c equal to one by twenty a। जैसे कि एक vector मान लो, कोई भी एक vector, यहाँ से एक vector मान लो ए ये है, तो यहाँ से मैं ये थोड़ा समझा ही देता हूँ अच्छी तरह से। मान लो कि ये ए vector है, यहाँ से ये one two three four five, तो one by twenty a means यहाँ से ट्वेंटी पार्ट का एक पार्ट होगा वो इस तरफ जाएगा, लेकिन बाकी तो ये ही है, ये जैसा है वैसा ही है, लेकिन उसका होगा मतलब उसका जो वैल्यू होगा वो ए का वन बाई ट्वेंटी पार्ट होगा, लेकिन सेम ही है, एक ही जैसा ही है। तो ये दोनों तो पैरेलल ही होगा, चाहे वो इस तरफ हो, इस तरफ हो या इस तरफ हो या इस तरफ हो, जहां पर भी होगा पैरेलल ही होगा। ठीक है, बी को ऐसा नहीं ला सकते हम, B equal to n of A नहीं आएगा क्योंकि सी आ गया है हम लोगों का। तो ऐसा आने से हम लोग क्या बोल सकते हैं, ए और सी is parallel. ठीक है, फिर से बोलता हूँ ए और सी कैसे पैरेलल समझा मैंने, क्योंकि c equal to n of a आया है हम लोगों का, तो एन का वैल्यू वन बाई ट्वेंटी है, कुछ भी हो सकता है, थ्री फोर फाइव ऐसा कुछ भी हो सकता है, लेकिन ए तो आया है ना, तो ए अगर इस तरफ एक vector होता है तो सी भी इस तरफ ही एक होगा, क्योंकि सी ए जैसे ही है, सिर्फ आगे में एक कांस्टेंट है, मतलब c proportional to a, a जैसे जाएगा सी भी ऐसे ही जाएगा, इसलिए हम दोनों ए और सी को पैरेलल बोल सकते हैं। समझ में आएगा? ठीक है, चलो और एक तो करते हैं।
A cross B equal to root three A dot B, then the value of A plus B is, then the value of A plus B is C B S E N I P M T two thousand five. Option A, A square B square A B half. Option B, A square B square A B by root three half A plus B. Option D, A square plus B square plus root three A B half. A cross B equal to root three A B, then the value of A plus B. तो A plus B equal to A square plus B square plus two A B cos theta, क्योंकि हम लोगों ने पहले ही देखा था कि दो vector जब हम लोग प्लस करते हैं, vector प्लस करते हैं, तब हम लोग आता है रिजल्टेंट, और रिजल्टेंट का फॉर्मूला है P plus Q equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta. तो यहाँ पर हम लोगों को क्या पहचाना है, cos theta का वैल्यू। तो ये आएगा हम लोगों का इस इक्वेशन से। तो ये क्या दिया हुआ है, A cross B equal to A dot B into root three और root three A dot B. ये क्या आ जाएगा, ए बी साइन थीटा, क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट है। ये क्या आ जाएगा, A B cos theta. A B A B cancel हो गया और साइन थीटा By cos theta equal to root three, मतलब tan theta equal to root three। तो tan theta equal to root three मतलब tan sixty degree, तो थीटा इक्वल टू आ गया सिक्सटी डिग्री। तो यहाँ पर डाल देते हैं sixty degree, a square plus b square plus two a b cos sixty degree, a square b square plus two a b cos sixty means sin thirty means half, cancel, a square plus b square plus a b। यहाँ पर a plus B मतलब यहाँ पर एक तो रूट होगा, मैं दिखा देता हूँ ये क्यों होगा, ठीक है, क्योंकि हम लोगों का जो r था r equal to p plus q, तो हम लोग क्या लिखते थे root over p square plus q square plus two p q cos theta, ये प्लस की जगह पर हम लोग ये लिखते थे और r equal to, इसलिए a plus b equal to root over this, तो हम लोग आया है this means square plus b square plus a b half, ठीक है। तो ये रहा हम लोगों का ऑप्शन ऑप्शन ए, मतलब A is the correct option. देखो समझ में आता है कि नहीं, समझ में आई बात? चलो इसको भी मिटा देते हैं। अभी देखते हैं question number twelve, minimum numbers of unequal vectors, minimum numbers of unequal vectors which can give zero resultant, which can give zero resultant is, R A F M C two thousand five. Option A two three four more than two, option B three, option C four, option D more than four. Minimum numbers of unequal vectors which can give zero resultant. कोई भी आप vector मान लो unequal P, ये हो जाएगा Q, तो ये हो जाएगा R। तो मतलब ये तीन अनइक्वल vector मिलके ही जीरो रिजल्टेंट ला सकते हैं। अब दो मिलके जीरो रिजल्टेंट नहीं ला सकते, ला सकते हैं कि नहीं? दो मिलके भी जीरो रिजल्टेंट हम लोग ला सकते हैं कि नहीं सोचो। तीन मिलके तो हम लोग जीरो रिजल्टेंट जरूर ला सकते हैं, दो मिलके जीरो रिजल्टेंट ला सकते हैं कि नहीं? नहीं ला सकते। कैसे? मान लो यहाँ पर एक vector है P, यहाँ से एक vector Q, अगर ये दोनों इक्वल होता है तभी जीरो आएगा, क्योंकि यहाँ पर बोल चुका है कि अनइक्वल वेक्टर्स, इसलिए मिनिमम नंबर ऑफ वेक्टर्स होगा थ्री। मतलब जब ये इक्वल नहीं होगा, मान लो कि ये दो है, P मतलब दो, ये मान लो कि तीन है, ठीक है, इक्वल नहीं होगा, तब क्या करना होगा हम लोगों को, इस तरफ दूसरा एक वन न्यूटन देना पड़ेगा, तब रिजल्टेंट क्या होगा, जीरो। मतलब तीन मिलके जीरो ला सकते हैं, तो मिनिमम नंबर ऑफ वेक्टर्स होगा three. That means option B is the correct option. ठीक है, तो आज के लिए इतना ही काफी है। आज vector का न्यूमेरिकल खत्म हो गया है। अगर कोई भी डाउट या कोई भी दिक्कत होती है समझ में तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताओ, और vector चैप्टर आप लोगों को कैसा लगा ये भी बताओ। अगर कुछ topic छोड़ गया छोड़ चुका हूँ मैं या स्किप करके गया हूँ उसके बारे में भी बोलो, अलग तरह से वीडियो बना के discuss करूंगा। तो vector चैप्टर यहीं पर ही खत्म होता है। तो नेक्स्ट देखते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन। नेक्स्ट लेक्चर में प्रोजेक्टाइल का कुछ थ्योरी फॉर्मूला वो सब बातें बोल दूंगा, अगर होता है तो कुछ न्यूमेरिकल भी दिखा दूंगा, वो चैप्टर भी मजा है। तो अब तक के लिए इतना ही काफी है। टाटा।